नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। देश के टॉप पांच अल्प विकसित जिलों में Gaya दूसरे नंबर पर। Bihar में इस वजह से महंगी हो सकती है बिजली। 2025 में नेतृत्व पर JDU में मतभेद। Bihar Police के social media use को लेकर मुख्यालय का आदेश। भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने सेमीफाइनल में किया प्रवेश। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। देश के टॉप पांच अल्प विकसित जिलों में Gaya दूसरे नंबर पर। नीति आयोग के द्वारा देश के 112 अल्प विकसित आकांक्षी जिलों की नवंबर 2022 के लिए champion of change delta ranking जारी की गई है, जिसमें टॉप पांच जिलों में Bihar का भी एक जिला दूसरे नंबर पर शामिल है। वह जिला Bihar का Gaya जिला है। वहीं इस सूची में पहले नंबर पर हरियाणा का मेवात है। बता दें कि इसके अलावा नीति आयोग के द्वारा देश में शिक्षा के क्षेत्र के भी टॉप पांच जिलों की घोषणा की गई है, जिसमें दो जिला Bihar का है, जिनमें से एक पूरा पहले नंबर पर तो वही तीसरे नंबर पर Purnia जिला शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आकांक्षी जिलों को केंद्र सरकार के द्वारा विशेष फंड उपलब्ध करवाई जाती है ताकि ये जिले विकसित हो सके। Bihar में ये 10 ट्रेनें हुई रद्द। पूर्वोत्तर रेलवे के लखनऊ मंडल के डालीगंज, बादशाह नगर, गोमती नगर, मल्हौर स्टेशनों के बीच दोहरीकरण कार्य के लिए एनआई का कार्य होने की वजह से Bihar में 10 ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। बता दें कि जिन 10 ट्रेनों को रद्द किया गया है उनमें पाटलिपुत्र लखनऊ एक्सप्रेस, लखनऊ पाटलिपुत्र एक्सप्रेस और बरौनी लखनऊ एक्सप्रेस को 1 से 3 मार्च तक रद्द किया गया है। तो वहीं गोमती नगर कामाख्या एक्सप्रेस को 20 से 27 फरवरी, कामाख्या गोमती नगर एक्सप्रेस को 21 से 28 फरवरी, लखनऊ बरौनी एक्सप्रेस को 2 से 4 मार्च, मुजफ्फरपुर साबरमती एक्सप्रेस 23 फरवरी से 2 मार्च, साबरमती मुजफ्फरपुर एक्सप्रेस 25 फरवरी से 4 मार्च, ग्वालियर बरौनी एक्सप्रेस 22 फरवरी से 2 मार्च और बरौनी ग्वालियर एक्सप्रेस को 23 फरवरी से 3 मार्च तक रद्द कर दिया गया है। Bihar में इस वजह से महंगी हो सकती है बिजली। बहुत जल्दी Bihar में भी बिजली महंगी हो सकती है। बता दें कि बिजली महंगी होने का कारण Bihar में बिजली कंपनियों द्वारा विभिन्न उत्पादन इकाइयों से खरीदी जा रही बिजली की लागत में हर साल बढ़ोतरी का होना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर हम वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस की बात करते हैं तो उस समय बिजली खरीद की लागत प्रति यूनिट पाँच दशमलव दो पाँच रुपए थी, जो अब बढ़कर वर्ष दो हजार तेईस चौबीस में छह दशमलव तीन शून्य रुपए प्रति यूनिट हो सकती है। यानी कि दो हजार इक्कीस बाईस की तुलना में दो हजार बाईस तेईस में बिजली की दर में 20 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हो सकती है। इसके साथ ही अगर छह दशमलव तीस रुपए में प्रस्तावित बाईस फीसदी ट्रांसमिशन लॉस को भी जोड़ दिया जाए तो बिजली की दर बढ़कर प्रति यूनिट सात दशमलव पाँच शून्य रुपए तक हो सकती है। हालांकि फिलहाल राज्य सरकार के द्वारा उपभोक्ताओं को सब्सिडी भी दी जा रही है। वहीं दोनों बिजली आपूर्ति कंपनियों के द्वारा वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस में सत्रह हजार आठ सौ सतहत्तर करोड़ रुपए में बिजली की खरीद की गई थी, जो दो हजार तेईस चौबीस में बढ़कर इक्कीस हजार 836 करोड़ रुपए हो सकती है। अब Bihar के सभी ग्रामीण टोले जुड़ेंगे main road से। बीते दिन मुख्यमंत्री के जनता दरबार में कई ऐसे फरियादी आए जिन्होंने मुख्यमंत्री से ग्रामीण टोले संपर्क यात्रा को लेकर अपनी शिकायतें उनके सामने रखी, जिसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा ग्रामीण कार्य के सचिव को फोन कर कहा गया कि जब सभी टोलों को जोड़ने की योजना बनाई जा चुकी है तो फिर अभी तक इस तरह की शिकायतें हमें क्यों सुनने को मिल रही है। इस मामले को तुरंत देखें और इसका समाधान निकालें। उन्होंने पदाधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि अब जो भी ग्रामीण टोले संपर्क पथ से वंचित है वहां यह सुविधा उपलब्ध करवाई जाए और इस मामले को लेकर ग्रामीण कार्य विभाग से भी बात करें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जनता दरबार में विभिन्न विभागों के इक्यावन शिकायतों को सुना और उसका समाधान निकाला। cricket stadium में मस्त अंदाज में दिखी Amrapali. भोजपुरी एक्ट्रेस Amrapali दुबे का मस्त अंदाज तो फिल्मों में देखने को मिलता ही है, लेकिन अब उनका यह मस्त अंदाज cricket stadium में भी देखा गया है। दरअसल Amrapali सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग 2023 के तहत खेले जा रहे क्रिकेट मैच में पहुंची थी, जो कि मनोज तिवारी की कप्तानी में भोजपुरी दबंग टीम और सोनू सूद की कप्तानी वाली टीम पंजाब शेर के बीच खेली जा रही थी। बता दें कि इस मैच का आयोजन रायपुर के शहीद वीर नारायण सिंह cricket stadium में खेला गया था, जिसमें मनोज तिवारी की टीम भोजपुरी दबंग को चीयर अप करने के लिए Amrapali दुबे भी पहुंचे थी, जिनका अंदाज सभी दर्शकों को अपनी ओर खींच रहा था। Amrapali दुबे के अलावा इस मैच को देखने के लिए भोजपुरी फिल्मों की हीरोइन नीलम भी मौजूद थी। Bihar Police के social media यूज को लेकर मुख्यालय का आदेश। इन दिनों Bihar Police अपने तौर तरीके को बदलकर social media का इस्तेमाल कर क्राइम कंट्रोल करने को लेकर योजना बना रही है। इसे लेकर पुलिस के द्वारा सभी छोटे बड़े जिलों को social media पर अकाउंट बनाने का निर्देश दिया गया है, लेकिन इसके साथ ही पुलिस मुख्यालय के द्वारा इसको लेकर कुछ निर्देश भी दिए गए हैं, जिसके तहत अगर पुलिस के द्वारा अकाउंट बनाया जाता है तो उसे लगातार अपडेट रखना होगा, जिसमें थानों से जुड़े बड़े और चर्चित उपलब्धियों को रोजाना अकाउंट पर डालना होगा। इसके साथ ही अगर किसी आपराधिक मामलों में पुलिस को कोई उपलब्धि मिलती है तो उसे भी पुलिस को social media पर अपलोड करना होगा। इसके लिए जिला स्तरीय एक टीम का गठन किया जाए जो अकाउंट का समुचित संचालन और प्रबंधन करे। शिक्षा विभाग ने Mid day meal को लेकर दिया निर्देश। शिक्षा विभाग के द्वारा जनवरी एवं फरवरी 2023 में बच्चों को दिए जाने वाले Mid day meal को लेकर निर्देश जारी किया गया है, जिसके तहत अधिकतम छह रुपए प्रति अंडा या मौसमी फल का दर निर्धारित किया गया है। ऐसे में अगर जिन जिलों में अधिकतम दर से कम दर में अंडा या मौसमी फल उपलब्ध करवाया जाता है तो कम दर पर ही क्रय करेंगे। यह विशेष परिस्थिति में ही अंडे या मौसमी की दर को बढ़ाकर दस रुपए प्रति अंडा निर्धारित किया गया है। इसके अलावा निर्देश में यह भी स्पष्ट कर दिया गया है कि जनवरी और फरवरी 2023 को छोड़ शेष महीने के लिए अंडे या मौसमी की दर पूर्व की भांति पांच रुपए ही रहेगी। वहीं अतिरिक्त व्यय को तत्काल उपलब्ध राशि से ही प्रतिपूर्ति करना सुनिश्चित किया जाएगा।
पूर्व सांसद आनंद मोहन आज लौटे जेल। अपनी बेटी सुरभि आनंद की शादी को लेकर जेल से बाहर निकले पूर्व सांसद और Bihar के बाहुबली आनंद मोहन का आज पैरोल खत्म हो गया है। ऐसे में आज वो फिर जेल चले गए हैं। हालांकि इस बीच चर्चा यह भी चल रही है कि बहुत जल्द ही आनंद मोहन को रिहाई मिल सकती है, जिसके बाद वे Bihar की राजनीति में बहुत अहम भूमिका निभा सकते हैं। लेकिन ऐसा कब होगा, इस बारे में अभी तक किसी से भी किसी प्रकार की कोई सूचना नहीं दी गई है। वहीं जेल जाने से पहले आनंद मोहन के द्वारा कहा गया है कि बहुत जल्द ही उनके बेटे की भी शादी होने वाली है, जिसमें वो एक बार फिर से पैरोल पर जेल से बाहर आएंगे। वहीं यह भी कयास लगाए जा रहे हैं कि उनकी बेटी की शादी अरेंज हुई या लव, जिस पर उन्होंने कहा कि उनकी बेटी की शादी अरेंज हुई है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से मेरे समर्थन में लोगों के द्वारा आवाज उठाया गया है और मुख्यमंत्री ने भी खुले मंच से मेरे रिहाई की बात की है, ऐसे में सरकार और मुख्यमंत्री को मेरी रिहाई के लिए पहल करनी चाहिए। पटना कांड पर Bihar सरकार के मंत्री का बड़ा बयान। Bihar की राजधानी पटना के जेठुली गांव में हुए कांड को लेकर Bihar सरकार के उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ के द्वारा बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि बेरोजगारी और महंगाई के तनाव में युवाओं के द्वारा इस हिंसा से भरे काम को अंजाम दिया गया है। अगर Bihar के लोगों को रोजगार मिले तो ऐसा ना हो, क्योंकि वैसे लोग जो बेरोजगार होते हैं वे अक्सर इस तरह के हिंसा वाले कामों में शामिल हो जाते हैं। बता दें कि दो दिनों से पटना का जेठुली गाँव पार्किंग के मामूली विवाद को लेकर तनाव की आग में जल रहा है। वहीं इस घटना में तीन लोगों की मौत भी हो चुकी है। बता दें कि इस हत्या के विरोध में ग्रामीणों ने हत्यारों के घर और संपत्ति को आग के हवाले भी कर दिया था। पूर्णिया में महागठबंधन की महारैली को लेकर आरजेडी की तैयारी। 25 फरवरी को पूर्णिया में महागठबंधन की रैली होने वाली है और ऐसे में आरजेडी की ओर से इस रैली को लेकर तैयारियां की जा रही है। बता दें कि इस रैली को लेकर राजद इतना सजग है कि उसने अपने तकरीबन सभी मंत्रियों को मैदान में उतार दिया है और साथ ही मंत्रियों के नेतृत्व में आठ जिलों में अनुभवी और कद्दावर नेताओं की तैनाती भी की गई है, जो अब उसी क्षेत्र में अपना डेरा जमाएंगे। बता दें कि पच्चीस तारीख को होने वाली रैली में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री समेत अन्य नेता भी लोगों को संबोधित करेंगे। राजद प्रवक्ता चितरंजन गगन के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस रैली को ऐतिहासिक रूप में सफल बनाने के लिए राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद द्वारा रैली के प्रभाव क्षेत्र वाले सभी जिलों के लिए पार्टी के वरिष्ठ नेताओं का प्रभारी मनोनीत किया गया है। 2025 में नेतृत्व पर JDU में मतभेद। Upendra Kushwaha जिस वजह से JDU से अलग हुए थे, अब एक बार फिर उसी बात पर पार्टी में चर्चा तेज हो गई है। दरअसल Upendra Kushwaha ने JDU इसलिए छोड़ा क्योंकि ऐसा कहा जा रहा था कि 2025 का नेतृत्व उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव के द्वारा किया जाएगा। वहीं अब इस मुद्दे को लेकर JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह और राष्ट्रीय प्रधान महासचिव केसी त्यागी के द्वारा भी सब कुछ साफ कर दिया गया है। एक तरफ जहां ललन सिंह के द्वारा Upendra Kushwaha के इस्तीफे के बाद यह साफ कर दिया गया है कि 2025 में सीएम पद के लिए अभी तक किसी का नाम तय नहीं किया गया है, तब का तब देखा जाएगा। अभी 2024 आने वाला है तो उसकी बात कीजिए। वहीं दूसरी ओर केसी त्यागी का कहना है कि 2025 का विधानसभा चुनाव तो नजदीक है, मुख्यमंत्री 2030 के चुनाव का भी नेतृत्व करने के समर्थ हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा यह साफ कर दिया गया था कि 2025 का चुनाव Tejashwi यादव के नेतृत्व में लड़ा जाएगा।
Tejashwi और आरजेडी विधायक को चार साल पुराने मामले में मिली बड़ी राहत। बीते दिन यानी कि सोमवार को पटना सिविल कोर्ट के द्वारा Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव और उन्हीं के पार्टी के विधायक भाई वीरेंद्र को कई साल पुराने मामले में बड़ी राहत मिली है। बता दें कि इन दोनों को कोर्ट के द्वारा प्रतिबंधित क्षेत्र में भीड़ इकट्ठा करने और मार्ग अवरुद्ध करने के मामले में जमानत पर मुक्त कर दिया गया है। दरअसल बीते दिन Tejashwi यादव और भाई वीरेंद्र के द्वारा खुद को एक विशेष अदालत में आत्मसमर्पण कर दिया और साथ ही दोनों की ओर से सत्र अदालत में मिली अग्रिम जमानत की सुविधा के आलोक में जमानत मुक्त करने की प्रार्थना की गई थी, जिसके बाद बंद दोनों को दस दस हजार के निजी मुचलके के साथ उसी राशि के दो जमानतदार को बंद पत्र दाखिल करने पर जमानत पर मुक्त करने का आदेश दे दिया गया। Upendra Kushwaha की पार्टी ने JDU आरजेडी को दी खुली चुनौती। बीते दिन Upendra Kushwaha के द्वारा यह ऐलान कर दिया गया है कि अब वह JDU से अलग हो गए हैं और अपनी खुद की एक नई पार्टी राष्ट्रीय लोक जनता दल बना रहे हैं। वहीं आज से उनकी पार्टी का पोस्टर भी पटना की सड़कों पर नजर आने लगा है, जिसको देखकर यह साफ पता चलता है कि Upendra Kushwaha की पार्टी JDU और आरजेडी को खुली चुनौती दे रही है। बता दें कि इस पोस्टर में साफ तौर पर लिखा है, Upendra Kushwaha को लाएंगे, नया Bihar बनाएंगे। इसके साथ ही इस पोस्टर में जय किसान जय नौजवान भी लिखा गया है। मालूम हो कि Upendra Kushwaha के इस पोस्टर को खास तौर पर वीरचंद पटेल पथ पर भी लगाया गया है, जहां आरजेडी और JDU का कार्यालय है और उन दोनों कार्यालयों के सामने ठीक Upendra Kushwaha का यह पोस्टर लगा है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने सेमीफाइनल में किया प्रवेश। डीआरएस के नियम के अनुसार भारतीय महिला क्रिकेट टीम के द्वारा आयरलैंड को मुकाबले में पांच रनों से मात देते हुए अपने नाम जीत कर ली गई है। इस जीत के साथ भारतीय महिला क्रिकेट टीम अब सेमीफाइनल में प्रवेश कर गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आयरलैंड के खिलाफ खेले गए मुकाबले में महिला भारतीय टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर के द्वारा टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया गया था, जिसमें भारतीय टीम के द्वारा छह विकेट खोकर एक सौ पचपन रन बनाए गए, जिसका पीछा करते हुए आयरलैंड की टीम के द्वारा नौ ओवर तक दो विकेट के नुकसान पर चौवन रन ही बनाया जा सका और फिर बाद में बारिश हो जाने के कारण मैच को रद्द कर दिया गया। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही Gaya में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मृत्युंजय कुमार, कुश कुमार यादव, शंकर मुखिया, भान प्रकाश मौर्य, मोहम्मद सकीर हुसैन, रविशंकर, कन्हैया कुमार, मोटू रंगीला, बाबूलाल मरांडी, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, नवदीप राय, अमर आजाद, महमूद अंसारी, अनवर करीम खान, मोहम्मद नौशद राजा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Upendra Kushwaha के द्वारा JDU को छोड़ना कितना सही या गलत है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।